ट्रेड का चौका। आदित्य, सबसे पहले आपसे सलाह लेंगे, आपके रडार पर कौन से दो Stocks आ रहे हैं ट्रेड के लिए?
देखिए, मैंने एक स्टॉक चुना है केमिकल सेक्टर से, बहुत टाइम से लगाड़ रहा है केमिकल सेक्टर और अभी आउटलुक बदल रहा है, काफी बीटन डाउन वैल्यूएशन आ चुके हैं। हालांकि आप देखें तो अब दूसरे सेक्टर में अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है और ये केमिकल सेक्टर में भी अभी कुछ मार्केट लीडर्स में अच्छे अपग्रेड्स देखने को मिल रहे हैं। तो Navin Fluorine काफी बीटन डाउन वैल्यूएशन पे मिल रहा है, 3707 पे बाय किया जा सकता है, 3500 का रहेगा स्टॉप लॉस और टारगेट रहेगा 3907 से लेके 4000। दूसरा स्टॉक रेलवे सेक्टर से IRCTC अगेन बहुत टाइम से एक लगाड़ रहा है, एक कंसोलिडेशन में चला गया था, अब ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है, इंस्टीट्यूशनल बाइंग देखने को मिल रही है, वॉल्यूम्स अच्छे हैं। तो IRCTC को 717 में बाय किया जा सकता है, 691 का रहेगा स्टॉप लॉस और 750 से 790 का रहेगा टारगेट।
आदित्य के रेडार पे दोनों ही बाय साइड के रिकमेंडेशंस IRCTC और Navin Fluorine उनके रेडार पे है, इस पे आप ज़रूर नज़र रखिए। पर अब सुमित आपके पास आना चाहेंगे और समझना चाहेंगे कौन से Stocks आपके रेडार पे है, बताइए।
दो Stocks हैं, दोनों ही बाइंग के लिए मैं सजेस्ट करूंगा। देखिए, सबसे पहला है इंडियन होटल। इंडियन होटल आप देखिए पिछली बार जो एक स्विंग हाई बना था that was around 430 to 35 levels, वहां उसके बाद एक स्टॉक अपना कंसोलिडेशन जोन में आ गया था। So on the lower time frame आप यहाँ पे देखेंगे तो फिर से एक फ्रेश ब्रेकआउट आ रहा है और रिटेस्ट कैंडिडेट भी आप इसे बोल सकते हैं। तो यहाँ पे आप फ्रेश बाइंग कीजिए। करंट मार्केट प्राइस है अराउंड 420, स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए 410 का for the target of 446 and 458। इसी तरह से दूसरा स्टॉक है एमएफएसएल। एमएफएसएल ने लोअर टाइम फ्रेम पे एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर्स का ब्रेकआउट दिया है और अभी भी आप देखिए डेज हाई की तरफ ही स्टॉक मूवमेंट दिखा रहा है। सो 938 करंट लेवल, 918 का स्टॉप लॉस, टारगेट 984 एंड 1006।
फाइनेंशियल सर्विसेज है सुमित के रेडार पे, यहाँ से इस पे जुड़े जितने भी टारगेट्स और स्टॉप लॉस हैं वो आपको बता दिए गए हैं। पर आज अगर हम देखें तो टायर Stocks में ज़बरदस्त जोश है, यहाँ पे तेज़ रफ्तार में भागते हुए दिख रहे हैं सभी टायर काउंटर्स, जैसे कि C H, J K tyre, M R F, इन सब में अच्छा जोश है। और वजह यह है कि CEAT के जो नतीजे आए हैं वो एक बार फिर से सरप्राइजिंग है, क्योंकि Q1 में भी अगर आप इसका लंबी अवधि का पिछले छः महीने का चार्ट देखेंगे तो आपको दिखेगा कि CEAT में ही एक सात से दस परसेंट का स्पाइक आया था जब कंपनी ने अपने Q1 के नतीजे जारी किए थे। ऐसा ही कुछ उछाल जो है हम देख पा रहे हैं आज भी, करीब छः से सात परसेंट की तेज़ी हमने शुरुआती दौर में देखी। और वजह यह है कि जो ग्रॉस मार्जिन इंप्रूवमेंट हुआ है करीब 200 बेसिस पॉइंट से भी ज़्यादा का, वहाँ पे कंपनी से इतनी अच्छी उम्मीद नहीं थी जिस तरीके से कंपनी ने प्रदर्शन किया है और ऐसे ही फिर नतीजों की उम्मीद जो है मार्केट बाकी टायर स्टॉक से भी लेने लगता है। पर चलिए <clears throat> एक बार टायर काउंटर्स पे राय जानना चाहेंगे। सुमित, क्या नज़रिया है टायर काउंटर्स पे? क्या अभी भी कोई कहीं आपको मौके दिख रहे हैं? और ख़ास तौर से अगर आ, मैं एक F N O counter Apollo tyres की बात करूं तो उसमें आपका क्या नज़रिया रहेगा?
देखिए, आपने जो तीनों Stocks के लिए डिस्कस किया, अपोलो, सीएट एंड एमआरएफ, तीनों में आज एक नेगेटिव पॉइंट ये है कि जो स्टार्टिंग में बेनिफिट था, जो स्टॉक ने मूवमेंट दिखाया था, उसे वो सस्टेन नहीं कर पाए और अभी नियर टू द डेज चल रहा है, तो मोमेंटम पूरा लूज हो चुका है। So I will just wait for the closing levels. अब तीनों चार्ट्स को अगर हम कंपेयर कर रहे हैं तो सबसे स्ट्रॉन्ग जो है वो अभी भी एमआरएफ का चार्ट है। तो एमआरएफ का देखिए आप, जो वीकली हाईएस्ट क्लोजिंग आया था वो आया था थर्टी फर्स्ट जुलाई को और स्टॉक ने आज उसका हाई भी क्रॉस किया है। So I will just wait for the level to sustain above. हालांकि वैल्यू बहुत बड़ी है तो काफी सारे लोग उसको लेने से थोड़ा पीछे रहते हैं, लेकिन कंपेयर करेंगे तो सबसे बेस्ट स्टॉक वही है। तो अभी भी one lakh twelve thousand two hundred का जो लेवल है, अगर मुझे क्लोजिंग बेसिस पे मिल रहा है तो बिल्कुल मैं यहाँ पे फ्रेश बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख रहा हूँ।
हम्म, ओके, तो फ्रेश बाइंग नजर आ रही है अपोलो टायर्स में अभी भी। वैसे तो आज सारे के सारे टायर Stocks चल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर भी अपोलो टायर में अभी भी ट्रेड के मौके हैं, आप इधर नजर रख सकते हैं। अब रुक करते हैं हमारे अगले।